नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Aided Junior हाईस्कूल प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए जीएस का छठवां practice set हल करेंगे। इसके पहले जो है पांच practice set हल कराए जा चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ट्रस्टीशिप की अवधारणा प्रस्तुत की थी? तो चार विकल्प दिया गया है, इसमें आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ सी विकल्प से हो जाएगा, महात्मा गांधी ने ट्रस्टीशिप की अवधारणा महात्मा गांधी ने दी थी। और दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसमें हाइड्रोजन आपका ग्रीन हाउस गैस नहीं है। गैस के रूप में पाई हाइड्रोजन ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है, प्रकृति में है, यह द्विआणविक गैस के रूप में पाई जाती है, जो कि वायुमंडल की बाह्य परत का ये मुख्य संगठक है। बाकी मीथेन हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी कि सी एफ सी, ये सभी ग्रीन हाउस गैस हैं। तीसरा प्रश्न, ओजोन परत मुख्यतः पा-, कहाँ पाई जाती है? तो ये आपका समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर, कभी-कभी इंग्लिश में लिखा रहता है स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल में ओजोन परत जो है पाया जाता है। चौथा प्रश्न है, रक्त का थक्का बनने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पे आपका बी विकल्प से हो जाएगा, विटामिन के की। रुधिर द्रव ये आपका होता है, पता होगा कि ये रुधिर द्रव होता है, पर शरीर से बाहर निकलने पर वह कुछ मिनटों में जम जाता है, जिसे थक्का कहते हैं। रुधिर के शीघ्र जमने में उष्मा, थ्रोम्बिन, एड्रेनालिन, कैल्शियम क्लोराइड तथा विटामिन के से जो है सहायता मिलती है। तो यहाँ आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित रेडियो तत्वों में से किसका उपयोग मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति के मापन के लिए किया जाता है? तो वह रेडियो सोडियम, डी ऑप्शन से हो जाएगा। मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति के मापन हेतु रेडियो सोडियम का उपयोग किया जाता है। छठवां क्वेश्चन है, खट्टे दूध के उत्पादों में कौन सा अम्ल होता है? तो इसमें लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, डी विकल्प सही हो जाएगा। और सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन परजीवी पादप है? तो यहाँ पे गोल्डन राइस हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। गोल्डन राइस एक परजीवी या ट्रांसजेनिक पादप है जिसे जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से तैयार किया गया है। और आठवां क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है।
तो यहाँ पे ए विकल्प से हो जाएगा हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की। भाखड़ा नांगल ये हरियाणा, पंजाब और राजस्थान राज्यों की संयुक्त परियोजना है। इसके तहत भाखड़ा एवं नांगल में सतलज नदी पर दो बाँध बनाए गए हैं, जिनके माध्यम से जल विद्युत और सिंचाई आदि की व्यापक व्यवस्था की गई है। यह भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है भाखड़ा नांगल। और नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल नहीं है? तो सोयाबीन ये आपका नकदी फसल नहीं है, तंबाकू हो गया, कपास और रबर ये सभी नकदी फसल हैं। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने इंडियन इकोनॉमी गांधीयन ब्लूप्रिंट नामक पुस्तक लिखी है? तो यहाँ पे डी विकल्प से हो जाएगा Chaudhary Charan Singh. Indian economy Gandhian blueprint नामक पुस्तक ये भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह द्वारा लिखा गया है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निहित है? तो यह है पुरुषों और स्त्रियों दोनों का समान कार्य के लिए समान वेतन हो। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ये आपका अनुच्छेद दिया जाए तो अनुच्छेद उनतालीस डी में दिया गया है। और बारहवां प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय ने केशवानंद भारती मामले में संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। केशवानंद भारती का संबंध है, तो अभी इनका जो है हाल ही में मृत्यु हुआ है, आप सबको पता होगा। सी ऑप्शन से हो जाएगा, केरल से संबंधित है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य मामले 1973 बहुत ही ये फेमस है, हमेशा पूछा जाता है। में उच्चतम न्यायालय की तेरह सदस्यीय संविधान पीठ ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया था और इस निर्णय में यद्यपि संविधान संशोधन की संसद की शक्ति को स्वीकार किया गया था, परंतु यह भी कहा गया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ ये संसद को संविधान की मूल संरचना या ढांचे में परिवर्तन की शक्ति प्रदान नहीं करता है। तेरहवां प्रश्न है, ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित किया था? तो जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में पारित किया गया था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। माउंटबेटन योजना जो कि तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस के आधार पर ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता विधेयक ये चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रस्तुत किया गया था, जिसे 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया। चौदहवां प्रश्न है, राज्यसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है? तो यहाँ डी ऑप्शन से हो जाएगा, उपरोक्त में से किसी के द्वारा नहीं। राज्यसभा अस्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता है, इसके सदस्यों का कार्यकाल जो होता है वह छः वर्ष होता है और एक तिहाई सदस्यों का निर्वाचन ये प्रत्येक दो वर्ष पर होता है। साथ ही उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और महान्यायवादी को संसद के दोनों सदनों में बोलने का अधिकार होता है, किंतु मत देने का अधिकार नहीं होता है।
पंद्रहवां प्रश्न है, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ बी ऑप्शन दिया गया है कि तिहत्तरवां संशोधन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ। ये आपका चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था, न कि पंद्रह अगस्त। तो बी ऑप्शन जो है आपका यहाँ सही नहीं है। सोलहवां क्वेश्चन है, भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम क्या है? तो अप्सरा, ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम अप्सरा है। ये ट्राम्बे स्थित भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है बी ए आर सी, में इसका परिचालन अगस्त 1956 में जो है प्रारंभ हुआ था। सत्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के शेयर बाजार के कार्य को नियंत्रित करता है? तो यह है सी बी, बी ऑप्शन से हो जाएगा। भारत के शेयर बाजार के कार्य को भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, जिसे सेबी कहा जाता है, नियंत्रित करता है। इसकी अनुमति के बाद ही कोई कंपनी अपना प्रारंभिक निर्गम इशू, जिसे आईपीओ कहा जाता है, जारी कर सकती है। और अठारहवां प्रश्न है, दलाल स्ट्रीट स्थित है? तो यह मुंबई में स्थित है, सी ऑप्शन से हो जाएगा। बम्बई शेयर बाजार बीएससी, ये दलाल स्ट्रीट मुंबई महाराष्ट्र में यह स्थित है। कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह आगरा में, ए विकल्प से हो जाएगा। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में। और अगला क्वेश्चन है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? तो यह सूरत में स्थापित किया गया है, डी ऑप्शन से हो जाएगा। भारतीय आभूषण की गुणवत्ता, डिजाइन एवं वैज्ञानिक स्तर पर जो है प्रतिस्पर्धी क्षमता बढ़ाने के उद्देश्य से सूरत यानी कि गुजरात में वर्ष 1978 में 1978 में सोसाइटी के रूप में भारतीय हीरा संस्थान स्थापित किया गया था। और अगला क्वेश्चन है, भारत में दस की जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम रही है कब? तो यह रहा है 2001 से 2011 के दौरान। भारत में दस की जनसंख्या वृद्धि दर 2001 से 2011 के मध्य जो रहा है वो सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत रहा है। वहीं देखा जाए उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के दौरान जो है तो यह चौबीस दशमलव आठ शून्य प्रतिशत रहा है और उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के मध्य जो है ये तेईस दशमलव आठ सात प्रतिशत रहा है और उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार एक के मध्य जो है ये आपका इक्कीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत रहा है। तो सबसे कम पूछा गया है जनसंख्या वृद्धि दर, तो यह रहा है 2001 से 11 के दौरान और यह सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत रहा है। बाईसवां प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है?
तो यह है गोवा, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। गोवा जो है ये आपका सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है, बासठ दशमलव एक सात प्रतिशत जो है। और अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी स्थित है, तो पृथ्वी आपका शुक्र एवं मंगल ग्रह के मध्य जो है स्थित है। बी सॉरी ए ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। सूर्य से दूरी के क्रम में यदि देखा जाए ग्रहों की स्थिति तो सबसे पहले आपका बुध पड़ेगा, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, अरुण, उसके बाद जो है आपका नेपच्यून। तो पृथ्वी जो स्थित है वो आपका शुक्र और मंगल ग्रह के मध्य में जो है स्थित है, तो ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर अवस्थित है, तो यह हैदराबाद में अवस्थित है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और पच्चीसवां क्वेश्चन है, राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका, जर्मनी के सहयोग से राउरकेला इस्पात संयंत्र ये भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का पहला एकीकृत इस्पात संयंत्र है जिसे जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था। छब्बीसवां प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने पृथक पाकिस्तान की मांग सर्वप्रथम की थी कब? तो ये 1940 में, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। मुस्लिम लीग द्वारा भारत में अलग एक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग वर्ष 1940 के लाहौर अधिवेशन में किया गया था। तो अधिवेशन याद रखिएगा, यदि पूछा जाए कि इस अधिवेशन में जो है मुस्लिम लीग द्वारा पृथक पाकिस्तान की मांग की गई थी तो लाहौर अधिवेशन और सन याद रखिएगा 1940 में। सत्ताईसवां प्रश्न, भारतीय इतिहास में तिथि 6 अप्रैल 1930 जानी जाती है, तो यह जाना जाता है नमक सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी द्वारा नमक कानून तोड़ना। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने साबरमती आश्रम से अपनी प्रसिद्ध दांडी यात्रा प्रारंभ की थी और 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने दांडी पहुंचकर समुद्र तट पर नमक कानून तोड़कर नमक सत्याग्रह जो है शुरू किया था। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, कौन सी महत्वपूर्ण घटना ये जलियांवाला बाग नरसंहार के तुरंत पूर्व घटी थी? तो यह है रॉलेट एक्ट का बनना, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। रॉलेट एक्ट ये मार्च 1919 मिलान करने के लिए पूछा जाता है, याद रखिएगा सन मार्च 1919 को जो है ये लागू किया गया था, जिसके विरुद्ध गांधी जी ने 6 अप्रैल 1919 को देशव्यापी हड़ताल का आयोजन कराया था। और जलियांवाला बाग हत्याकांड ये आपका 13 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल 1919 को जो है शांतिपूर्ण जनसभा में जनरल डायर जनरल डायर द्वारा जो है नृशंस नरसंहार कराया गया था। और असहयोग आंदोलन की शुरुआत जो हुई थी वो आपका 1920 में हुआ था। और सांप्रदायिक अवार्ड यहाँ जो दिया गया है, सांप्रदायिक अवार्ड मिलान करने के लिए दिया जाता है, इस तरह की क्वेश्चन 1932 और साइमन कमीशन का भारत आगमन जो है आपका 1928। तो सन और याद रखिएगा मिलान करने के लिए इस तरह के प्रश्न जो है आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी?
तो गोपाल कृष्ण गोखले ने, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। लॉर्ड कर्जन, इसका कार्यकाल जो रहा है उन्नीस सॉरी अट्ठारह सौ निन्यानवे से लेकर के 1905, इसी के समय में जो है बंगाल विभाजन हुआ था। तो ये कर, लॉर्ड कर्जन ने अपने वायसराय काल में जो है भारतीय जनमानस की आकांक्षाओं को ही पूर्णतः ये अवहेलना करते हुए भारत में ब्रिटिश शासन को सुदृढ़ करने का प्रयास किया था। गोपाल कृष्ण गोखले ने कर्जन के प्रशासन की तुलना मुगल सम्राट औरंगजेब से की थी। तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा। एनी बेसेंट की पुस्तक का नाम याद रखिएगा, कॉमनवेल्थ और न्यू इंडिया, ये हमेशा पूछा जाता है। दादा भाई नौरोजी को जो है grand old man of India के नाम से जाना जाता है और केसरी और मराठा ये दोनों पत्रिका जो है बाल गंगाधर तिलक की है। तीसवा प्रश्न है, चित्रकला की मुगल शैली को शुरू किया था किसने? तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, हुमायूं ने। और इकतीसवां प्रश्न है, निम्न में से किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है? तो यह अमीर खुसरो, ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। हिंदी खड़ी बोली का जनक अमीर खुसरो को माना जाता है। वे नई काव्य शैली सबक ए हिंदी या हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता थे। बत्तीसवां प्रश्न है, वह हड़प्पी नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है, किस नदी पर स्थित था? तो यह भोगवा नदी पर स्थित है। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। हड़प्पी नगर लोथल जो कि गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे स्थित है, यह पुरातत्वविद एस आर राव के नेतृत्व में खुदाई जो है कराई गई थी और यहाँ की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि हड़प्पाकालीन बंदरगाह है। दोस्तों यदि आप यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, यूपीपीएससी या यूपी ट्रिपल एस एग्जाम से रिलेटेड, तो आप अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के जो आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद जो है आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। आप देख सकते हैं अनअकैडमी पर जो है फ्री एनसीईआरटी रिवीजन कैंप चलाया जा रहा है। ये आपका 12 से 21 मार्च के बीच जो है चलाया जाएगा ज्योग्राफी क्लास का। तो जो लोग जो है जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। उसके बाद free C SET mini course है, ये आपका 11 से लेकर के 20 मार्च के बीच जो है ये भी चलाया जा रहा है। उसके बाद जो है आपका फ्री मिनी कोर्स है for U P P S C prelims के लिए, तो ये भी आप जो है देख सकते हैं, ये 10 से लेकर 19 मार्च के बीच जो है चलाया जा रहा है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्री वर्सेस प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको जो है क्या क्या फ़ायदे हैं, तो देख सकते हैं आप। उसके बाद जो है बैच कोर्सेज जो अनअकैडमी पे अवेलेबल हैं, तो आपका है सबसे पहले कि हिंदी लिटरेचर के लिए फॉर मेंस के लिए पार्ट वन ये सोलह मार्च से जो है शुरू हो रहा है, तो जो लोग जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं इसे। फिर जो है U P P S C prelims batch course दो हज़ार इक्कीस ये आपका चौबीस मार्च से शुरू हो रहा है। ये पूरे जो है तीन महीने का ड्यूरेशन है कोर्स का। इसमें आपको यूपीपीएससी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा पूरे सिलेबस को जो है कवर कराया जाएगा। फिर है यूपीएसआई फाउंडेशन बैच कोर्स, ये आपका चौबीस मार्च से शुरू हो रहा है, तो इससे भी आप जुड़ सकते हैं जो लोग यूपीएसआई की तैयारी करना चाहते हैं।
और ये पूरे जो है छः महीने का कोर्स है, इसमें आपको यूपी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा जो है पूरे सिलेबस को इसमें कवर कराया जाएगा, आपको जो है एग्जाम करने में ताकि जो है आसानी हो सके। उसके बाद जो है आप देख सकते हैं, यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वन मंथ का सब्सक्रिप्शन अभी जो है आपको टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ मिल जाएगा, यानी कि चौदह सौ रुपये उसका फ़ी है, लेकिन आपको जो है बारह सौ साठ रुपये ही पे करना है। थ्री मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं आपको इकतीस सौ पचास ही देना पड़ेगा। छः मंथ का सब्सक्रिप्शन पाँच हज़ार चालीस, उसके बाद बारह मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो तिरसठ सौ रुपये, उसके बाद यदि चौबीस मंथ यानी कि दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये आपको जो है पे करना है। आप हमारा रेफरल कोड जो है यूज कर सकते हैं डिस्काउंट के लिए, exam learner E X A M L E A R N E R. तो ये रेफरल कोड आप यूज करेंगे, आपको जो है तत्काल टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो आप जो है यूपी के इन इनमें से किसी भी एग्ज़ाम की जो है तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप से जुड़ के जो है आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और आप आसानी से एग्ज़ाम को जो है क्रैक कर सकते हैं। तैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मौर्ययुगीन अधिकारी तौल मान का प्रभारी था? तो वह थे पौतवाध्यक्ष। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। मौर्ययुगीन अधिकारी पौतवाध्यक्ष ये तौल माप का प्रभारी था। और पंड्याध्यक्ष जो बी ऑप्शन में यहाँ दिया गया आपका, पंड्याध्यक्ष ये वाणिज्य विभाग तथा शून्याध्यक्ष जो है ये बूचड़ खाने के प्रभारी थे। अगला प्रश्न है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र है ही एक, तो यहाँ पे डी ऑप्शन से हो जाएगा, शासन के सिद्धांतों की ये पुस्तक है। कौटिल्य यानी कि चाणक्य द्वारा मौर्य काल में रचित अर्थशास्त्र ये शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है। इसमें राज्य के सप्तांग सिद्धांत जिसमें राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड एवं मित्र की सर्वप्रथम व्याख्या मिलती है और अर्थशास्त्र से तत्कालीन प्रशासन एवं कृषि व्यवस्था की भी विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। पैंतीसवां प्रश्न, महोदया किसका पुराना नाम है? तो ये कन्नौज का पुराना नाम है महोदया, याद रखिएगा। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। कन्नौज का प्राचीन नाम कान्यकुब्ज था और यह गुप्त शासकों एवं मौखरी वंश का प्रमुख नगर था। कन्नौज का महत्व सातवीं सदी में अधिक बढ़ा जब यहाँ सम्राट हर्षवर्धन का प्रभुत्व स्थापित हुआ और हर्षवर्धन के समय अपनी उन्नति के कारण इस नगर को महोदया या महोदय श्री कहा गया। छत्तीसवां प्रश्न है, कच्छ की खाड़ी में स्थित कांडला निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। भारत जो है एशिया का पहला देश है जिसने निर्यात संवर्धन में निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र यानी कि ईपीजेड की महत्ता को स्वीकार किया और कांडला में एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र वर्ष 1965 में जो है स्थापित किया था। और इन क्षेत्रों की स्थापना का उद्देश्य था कि देश से निर्यात वस्तुओं के लिए उपयुक्त वातावरण वातावरण तैयार करना ताकि वे अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में अपना स्थान बना सके। सैंतीसवां प्रश्न, एक दिसंबर 2020 में भारत के शीर्ष रक्षा सूत्रों के अनुसार देश के पहले मैरीटाइम थिएटर कमांड का परिचालन कब से शुरू होगा?
तो ये आपका बी ऑप्शन से हो जाएगा वर्ष 2021 से। 2021 दिसंबर 2020 में जो है भारत के शीर्ष रक्षा सूत्रों ने कहा कि देश के पहले मैरीटाइम थिएटर कमांड का परिचालन वर्ष 2021 से शुरू हो जाएगा और एमटीसी देश का पहला नया भौगोलिक थिएटर कमांड होगा, जिसकी स्थापना कर्नाटक के करवार करवार नौसेना बेस में की जा रही है और एमटीसी की अध्यक्षता तीन स्टार नौसेना अधिकारी यानी कि वाइस एडमिरल द्वारा की जाएगी। तो सन याद रखिएगा, वर्ष 2021 से इसका परिचालन होगा। अड़तीसवां प्रश्न है, वर्ष 2034 में एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो यह रियाद में किया जाएगा, डी विकल्प से हो जाएगा यहाँ पे। 16 दिसंबर 2020 को एशियाई ओलंपिक परिषद की आम सभा में हुए मतदान के बाद वर्ष 2030 और 34 में होने वाले एशियाई खेलों की मेजबानी का फैसला किया गया। कतर की राजधानी दोहा में वर्ष 2030 का एशियाई खेलों का जो है आयोजन किया जाएगा। 2034 में जो है सऊदी अरब के रियाद में एशियाई खेलों का आयोजन किया जाएगा। और 2022 में याद रखिएगा जो है फीफा विश्व कप जो होने वाला है वह कतर में ही होगा। 2022 में फीफा विश्व कप जो आयोजित किया जाएगा वह कतर में आयोजित किया जाएगा। उनतालीसवां प्रश्न है, पंद्रह दिसंबर 2020 को सार्वजनिक क्षेत्र के किस उपक्रम को वर्ष 2020 के प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यहाँ पे डी ऑप्शन से हो जाएगा भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड यानी कि सेल को। और चालीसवां क्वेश्चन, अब हाल ही में शुरू किए गए इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के नए एसएससी नियंत्रण केंद्र नेत्र का क्या कार्य है? तो इसका कार्य है अंतरिक्ष मलबे आदि से इसरो के उच्च मूल्यवान संपत्ति उपग्रह आदि की रक्षा करना। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसरो की स्थापना जो हुई तो याद रखिएगा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की जो है स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वह बेंगलुरु में है और इसके अध्यक्ष जो है वर्तमान में है वह के सिवन है, डॉक्टर के सिवन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत द्वारा कब छठवें भारत यूरोप संघ साइबर संवाद का वर्चुअल प्रारूप में आयोजन किया गया? तो यह किया गया था चौदह दिसंबर सन 2020 को। चौदह दिसंबर 2020 को भारत के छठवें भारत यूरोपीय संघ साइबर संवाद का वर्चुअल प्रारूप में आयोजन किया गया और इस वार्ता में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व साइबर डिप्लोमेसी डिवीजन विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव डॉक्टर एस जानकी रमन ने किया, जबकि यूरोपीय संघ के प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व ईईएस के सुरक्षा एवं रक्षा निदेशक के जो है जोयन के वेलफोर्ड ने किया था। तो नाम जो है महत्वपूर्ण नहीं है, डेट याद रखिए चौदह दिसंबर 2020 को। बयालीसवां प्रश्न है, दिसंबर 2020 में एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी ने भारत में उन्नत जैव ईंधन विकास का समर्थन करने के लिए तकनीकी सहायता को अपनी मंजूरी प्रदान की। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों का परीक्षण करें।
तो पहला दिया गया है कि इसके तहत एशियाई विकास बैंक भारत को पाँच मिलियन डॉलर की तकनीकी सहायता उपलब्ध कराएगा। दूसरा है, ये अनुदान एशिया क्लीन एनर्जी फंड के तहत वित्त पोषित किया जाएगा। तीसरा है, एडीबी जैव ईंधन निवेश को बढ़ावा देने के लिए पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के साथ साथ इरडा तथा नाबार्ड जैसे संस्थानों के साथ सहयोग करेगा। और चौथा है, इस नवीकरणीय ऊर्जा से खाद्य सुरक्षा को खतरा पैदा किए बिना ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी आएगी। तो उपरोक्त दिए गए कथनों में से सत्य कथन का परीक्षण करें। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, दो, तीन और चार जो है आपका सही है। पहला इसमें सही नहीं है। किसके तहत एशियाई विकास बैंक भारत को पाँच मिलियन डॉलर की तकनीकी सहायता उपलब्ध कराएगा? तो भारत को जो है ये दो दशमलव पाँच मिलियन डॉलर की जो है सहायता, तकनीकी सहायता उपलब्ध कराएगा, ना कि पाँच मिलियन डॉलर की। तो इसलिए पहला जो है आपका गलत है, बाकी दूसरा, तीसरा और चौथा सही है। तैंतालीसवां क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या या संख्या युग्मों को चुनिए। 105 का संबंध दिया गया है ग्यारह हज़ार पच्चीस से, तो 109 का संबंध किससे होगा? तो 105 का जब आप स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा आपका ग्यारह हज़ार पच्चीस। उसी तरह 109 का स्क्वायर जब आप करेंगे तो 109 का स्क्वायर हो जाएगा ग्यारह हज़ार आठ सौ इक्यासी। तो ग्यारह हज़ार आठ सौ इक्यासी आपका यानी कि ए ऑप्शन यहाँ पे सही है। और चौवालीसवां क्वेश्चन है, वक्तव्य पहला दिया गया है, रवि के पास पाँच पेन है। दूसरा है, कक्षा में और किसी के पास पाँच पेन नहीं है। तो निष्कर्ष है पहला, कक्षा में सभी विद्यार्थियों के पास पेन है। निष्कर्ष दो है, कक्षा में सभी विद्यार्थियों के पास पाँच पाँच पेन है। तीसरा है, कुछ विद्यार्थियों के पास पाँच से अधिक पेन है। और चौथा है, कक्षा में केवल एक विद्यार्थी के पास पूरे पाँच पेन है। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि केवल निष्कर्ष जो है वह चार निकलता है कि कक्षा में केवल एक विद्यार्थी के पास जो है पूरे पाँच पेन है। रवि के पास पाँच पेन है तथा कक्षा में और किसी के पास पाँच पेन नहीं है। इससे स्पष्ट होता है कि कक्षा में केवल एक विद्यार्थी के पास पूरे पाँच पेन है। तो ये चारों ऑप्शन में से जो है आपका केवल डी विकल्प सही हो जाएगा कि केवल निष्कर्ष चार जो है निकलता है। पैंतालीसवां क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या या संख्या युग्म ज्ञात कीजिए। तो चार विकल्प है, इसमें आपको विषम बताना है कौन सा होगा। तो चारों ऑप्शन में आप देख सकते हैं ए ऑप्शन में केवल उनचास जो है ये आपका भाज्य संख्या है, बाकी सभी में जो है सभी अभाज्य संख्याएं हैं। तो ए ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, प्रिया का जन्मदिन 11 अप्रैल मंगलवार को है, उसी वर्ष रानी का जन्मदिन सप्ताह के किस दिन आएगा यदि रानी का जन्म दिन जन्म जो है वह 31 अगस्त को हुआ है। तो 11 अप्रैल से लेकर के 31 अगस्त तक दिनों की संख्या सबसे पहले हम काउंट कर लेंगे। तो 11 अप्रैल यानी कि अप्रैल टोटल कितने दिन का महीना होता है, तो 30 दिन का होता है। तो आप 11 उसमें माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 19। तो 19 हो जाएगा अप्रैल में। फिर मई 31 का महीना होता है, जून 30 का होता है, जुलाई इकतीस का और अगस्त इकतीस का। तो इकतीस अगस्त तक हमको काउंट करना है। तो अब टोटल आप जोड़ेंगे जब उन्नीस, इकतीस, तीस, इकतीस और इकतीस, तो टोटल हो जाएगा वन फोर्टी टू यानी कि एक सौ बयालीस। तो रानी का जन्मतिथि मंगलवार को है, तो मंगलवार प्लस एक सौ बयालीस में हम किसे डिवाइड करेंगे, सात से। तो सात से आप डिवाइड जब करेंगे तो सात दूना चौदह, शेष फल जो है कितना आएगा, दो बचेगा, यानी कि विषम दिन आपको मंगलवार में दो और ऐड कर देना है। तो मंगलवार में जब दो जोड़ेंगे तो बुध और गुरुवार, यानी कि गुरुवार सही हो जाएगा डी ऑप्शन। सैंतालीसवां प्रश्न है, कृष्ण का एक मित्र राम हर रविवार को उससे मिलने आता है। पहली बार वह साढ़े बारह पी एम पर आया और अगली बार एक बीस पी एम पर, फिर दो तीस पी एम पर और फिर चार पी एम पर। तो उसके बाद कृष्ण से मिलने के लिए राम कब आया? तो यहाँ पे आपका डी विकल्प से हो जाएगा पाँच पचास पी एम पर, क्योंकि जो है कृष्ण का मित्र पहली बार वह बारह तीस पी एम पर आया, उसके बाद पचास मिनट बाद जो है वह एक बीस पी एम पर आया, पुनः सत्तर मिनट बाद जो है वह दो तीस पी एम पर आया और फिर दो तीस पी एम से नब्बे मिनट बाद, यानी कि बीस बीस मिनट का जो है वो अंतराल बढ़ता जा रहा है। तो राम जो है प्रत्येक बार पिछली बार की तुलना में बीस मिनट अधिक वह देर से आता है। तो राम अगली बार जो मिलने आएगा वह चार पी एम से नब्बे प्लस कितना करेंगे आप, बीस, तो नब्बे प्लस हो जाएगा आपका एक सौ दस। तो चार पी एम से एक सौ दस मिनट आपको ऐड कर देना है तो कितना हो जाएगा, पाँच पचास पी एम, यानी कि डी विकल्प सही होगा। अड़तालीसवां प्रश्न है, यदि नारंगी को नींबू कहा जाता है, नींबू को फूल कहा जाता है, फूल को मछली कहा जाता है, मछली को पूंछ कहा जाता है और पूंछ को कलम कहा जाता है, तो गुलाब क्या है? तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा मछली, चूँकि गुलाब एक फूल है और यहाँ फूल को मछली कहा गया है, तो अतः गुलाब को जो है क्या कहेंगे, मछली, डी विकल्प सही होगा। उनचासवां प्रश्न है, बाईस फरवरी 2021 को प्रस्तुत उत्तर प्रदेश बजट 2021-22 में किस जिले में नए स्पोर्ट्स विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु 20 करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है? तो यह मेरठ में प्रस्तावित है, बी विकल्प से हो जाएगा। बाईस फरवरी 2021 को उत्तर प्रदेश का 2021-22 का बजट जो है पेश किया गया। इसमें मेरठ जिले में जो है नए स्पोर्ट्स विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु 20 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। और अंतिम प्रश्न है, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन किस पार्टी से संबंधित हैं? तो ये डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित है, सी ऑप्शन से हो जाएगा। कौन से क्रम के राष्ट्रपति हैं ये? तो अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति के रूप में जो है जो बाइडेन को चुना गया है, जो कि ये डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित हैं और इन्होंने पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का जो है स्थान लिया है। तो ये था जो है आपका Aided जूनियर हाईस्कूल प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए जीएस का छठवां practice set. इसके पहले जो है पांच practice set हल कराए जा चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाएगा, आपको सभी वीडियो वहां से मिल जाएंगे। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।